ठीक है, हम कलकी तासिका में यात्रा वृत्य या यात्रा साहित्य जिसे माराथी में प्रवास वर्नन कहा जाता है, इस विधा को लेकर के बाते कर रहें थे, जिसकी विडियो क्लिप यूट्यूब पर बन रही है, थुड़ी देर बाद आपको शेर की जाएगी, कुछ और बातें इस विधा के संबंध में जान लेना बहुत जरूरी है, ध्यान रहें, यात्रा वृत्य या यात्रा साहित्य या प्रवास वर्नन ये बहुत महत्तुपूर्ण विधा है, लेकिन अभी तक कहानी उपन्यास और अन्य लोकप्रिय विधाओं की तुलना में, इसमें बहुत कम लिखा जा रहा है, इसका महत्तुपूर्ण कारण मैंने ये बताया कि भारत में जो पहले धर्मिक मान्यताएं थी, कि समुद्र यात्रा निशेध जैसा गलत कानून था, उस वजह से हमारे पूर्वज बहुत बाहर नहीं गए, लेकिन फिर भी अगर हम या आत्रा साहित्य का इतिहास देखें हैं, तो संस्कृत के प्रसिद्ध कवी, कवी कुल गुरु कालिदास जित द्वारा लिखित, मेख दूद, यह जो खंड काव्य है, जो मंदा करांता चंद में लिखा गया है, पूर्वमेख और उत्तरमेख ऐसे जो भागें इसके हैं, इसमें, इसकी कथा मैं एक मिनिट में आपको बताने की कोशिश करता हूँ, कि यक्षों के राजा अपने एक नोकर से रूठ जाते हैं, और उसे एक देश निकाला का दंड देते हैं, और वह अलकापूरी से आकर सीधे महाराश्टर के नागपूर के रामटेक पर उसको अबध किया जाता है, और राम्टेक पर खड़े रहकर वह मेघों को जाते हुए मेघों को दक्षन से उत्तर जाते हुए मेघों को देख करके यह बताता है कि अलकापुरी में उसकी पतनी जहां है वह उन्हें संदेश दें मेघों को दूत बना कर तो इसमें देखिए कि मेघ दक्षन से लेकर कि उत्तर तक जहां जहां मेघ जाते हैं जा सकते हैं जिस मार्ग से जा सकते हैं उसमें आने वाले परवतों, शहरों, नगरों, राजमहलों का वर्णन कालिदास ने अपने इस खंडकावे में किया हुआ है बहुत ही लोकप्रिय खंडकावे हैं ये संस्कृत की बात हुई, संस्कृत में बहुत सारे यात्रा वृत्त कविता के रूप में मिलता हैं काव्यात्मक भाषा के रूप में मिलता है जिसको हम पद्य यात्रा वृत्त कह सकते हैं लेकिन हिंदी में अगर देखा जा है तो जैसा कि मैंने कल कहा था कि महापंडित राहूल सांकृत्या यंजी ने सबसे पहले इस विधा की ओर्ध्यान आकरशित किया उन्होंने आथातो घुमकर जिग्यासा नाम का एक महत्तुपुर्ण निबंध भी लिखा है इस विशय पर घुमना चाहिए उसकी इस सेर से उन्होंने शुरुवात की थी दुनिया की सेर कर गाफिल जिन्दगानी फिर कहा जिन्दगानी गर रही नोजवानी फिर कहा तो उन्होंने जो यात्रा वृत्त लिखे हैं उद में से सबसे महत्तुपुर्ण यात्रा वृत्तों का संग्र है किन्नरों के देश में या किन्नर देश में दूसरा उनका महत् अब हिमाले परीचाय में उन्होंने अब ध्यान रखे कि डॉक्टर अंबेडिकर जी ने हिंदु धर्म छोड़कर करके बौत धर्म का अंगिकार कर लिया लेकिन उसके लिए ग्रंथों को खोजने का कार्य सबसे बड़ा किस ने किया है तो रहुल संकृत जी ने किया हुआ है रहुल संकृत जी ने तिबेट में जा करके इसको तिबबत कहा जाता है हिंदी में तिबबत में जा करके वहां के बौध मठों में रहे करके उन ग्रंथों का लेखन यह अनुकरनात्मक लेखन किया मतलब जैसा का वैसा उन्होंने लिख करके लाया और तब जा करके कहीं भ बौध धर्म का पुनरुद जीवन हुआ रहुल सांकृत्ययन के उपरांत एक अन्य बौध प्रचारक आनंद भदंत कौसल्ययन नहीं जापान की यात्रा की और उस यात्रा वृत्त का शिर्ष कुनुन ने लिखा आज का जापान इसके उपरांत हिंदी के प्रशिद्ध साहित्यकार एवं राजनेता सेठ गोविंद दास जी ने सेठ गोविंद दास जी ने मेरी आवाज सुनाए दे रहे हैं सभी को क्रिपया कमेंट बाक्स में लिखें बहुत सारी छात्र छोड़कर के जा रहे हैं मिटिंग आवाज आ रहे हैं तो जिन्हें जाना हो जाए हमें उससे कोई मतलब नहीं ठीक है यह सुविधा आप लोगों के लिए है अगर आप छात्रों की समझ में नहीं आता तो हम कुछ कर नहीं सकते ठीक है तो मैं अगले लेखक का नाम ले रहा था कॉंग्रेस के बहुत बड़े नेता और हिंदी के बहुत बड़े लेखक सेठ गोविंद दास जी ने सुदूर दक्ष्ण में नाम से एक यात्रा वृत्तों का संग्रह लिखा हुआ है साथी साथ उन्होंने अनेक देशों की यात्रा की थी और इसी यात्रा के अनुभव उन्होंने एक अन्य यात्रा वृत्त में लिखे हैं जिसका नाम है प्रित्वी परिक्रमा यानि इसमें विवरण प्रधान यात्रावृत है और इन यात्रावृत्तों का सबसे महत्त पूर्ण उद्देश यह है कि जो भारत में नए नए पढ़ लिखने वाले लोग हैं जो विश्व विद्याले में से पढ़ लिख करके बाहर आ रहे हैं उनको उन उन देशों की जानकारी प्रदान करना विवरणत प्रदान करना वेनी शुकल नाम के एक बहुत बड़े हिंदी के लेखक नहीं इंग्लेंड और फ्रांस की यात्रा करते हुए जो उन्हें अनुभव आये उन अनुभववों को उनोंने लंदन से पैरिस तक इस यात्रा वृत्त संग्रह में लिखा हुआ है गोपाल निवट या नाम के हिंदी के बहुत प्रसिध साहित्यकार नहीं कश्मीर की यात्रा की आप जानते हैं कि कश्मीर आज एक ऐसा स्थान बन चुका है जहां भारत वर्ष के बहुत सारे लोग ठीगढ़ंग से नहीं रह पाते हैं वहां से पंडितों को भागा दिया गया वगड़े वगड़े लेकिन यह जिस काल में लिखा गया उसमें ऐसी कोई समस्या नहीं थी तो कश्मीर उन्होंने कश्मीर पर उन्होंने यात्रावर्त लिखे हैं इतना ही नहीं उन्होंने बंगाल का उपसागर हो हिंद महा सागर हो अरब सागर हो इन सागरों के तटों का भी बहुत बारिकी से वर्नन करते हुए सागर्प्रवाह नाम का एक महत्वपूर्ण यात्रावृत्य संग्रह भी लिखा हुआ है भगवत्षर्ण उपाध्याय नाम के हिंदी के बहुत बड़े चिंतक लेखक ने संपूर्ण विश्व का भ्रमन करते हुए कि वह दुनिया नाम का बहुत महत्वपूर्ण यात्रावर्त्य संग्रह लिखा हुआ है इसके उपरांत हम देखते हैं कि रामवर्क्ष बेनीपुरी जिनका जिक्रम मैंने रेखाचितर और संस्मर्ण में किया था माटी की मूर्ते उनके रेखाचितर शंग्रह का नाम उन्होंने भी बहुत सारे देशों की यात्राएं की थी और उन यात्राओं के यात्रावृत्तों का संकलन उन्होंने पेरों में पंखला बांध कर इस प्रकार से किया मतलब विमान यात्रा उसके उपरांत स्रीनिधी सिध्धान तालंकार नाम के बहुत महत्तोपुर्ण हिंदी चिंतक नहीं शिवालिक की घाटियों में शिवालिक जो हिमाले की कंद्राओं में स्थित बहुत महत्तोपुर्ण शिखर है उस परवत के इर्दगिर्द जो अनुभो प्राप्त के उन अनुभों को लिखने का प्रयास किया है इसके उपरांत हम देखते हैं कि देवेश दास जी ने यूरोप खंड का यूरोप खंड का प्रवास किया यात्रा की और उस पर उन्होंने जो यूरोप नाम का एक महत्तोपुर्ण यात्रावरत संग्रह लिखा हुआ है साथ ही साथ जो देश के राजे रजवाड़े हैं उनके भी यात्राएं करके यात्रावरत लिखे हैं जिसका नाम उन्होंने दिया है शिर्षक रजवाड़ा तो ये बहुत ही महत्तपुर्ण ग्रंथ हमें हमारे सम्मुख उप्रप्राप्त होता हैं अगर देखा जाए और भी भारत के बाहर गए हुए भारतिय लोगों के यात्रावृत्तों को तो आचार्य देवेंद्र सत्यार्थी जिनोंने धर्ती गाती है नाम का एक बहुत महत्त करें महत्तपुर्ण यात्रावृत्त संग्रह प्रस्टुत किया हुआ है डॉक्र सत्यनारायन जी ने योरूप के जरोखे से हैं योरूप की यात्रा करके योरूप खंड जिसमें रिशिया से लेकर के इंग्लेंड, फ्रांस, जर्मनी, उसके उपरांत, इटली, ग्रीस, इत्यादी देशों की यात्रा की और महत्यपुर्ण यात्रा वृत्त संगलन लिखा है योरूप के जरोकों से रांगे रागव हिंदी के बहुत प्रसिद्ध प्रगतिशी लेखक हैं जिनके उपन्यास, कविताएं, कहानिया बहुत प्रसिद्ध हैं उन्होंने भी तूफानों के बीच नाम का एक ऐसा यात्रा वृत्त लिखा है जिसमें प्राकृतिक आपदाओं को सहते हुए किस प्रक गिद्ध यात्रा वृत्त लिखे हैं लोहे की दिवारों के दोनों और lucy की दिवारों के दोनों और और दूसरा उनका है राहभीति इस प्रकार हम देखते हैं कि बहुत से हिंदी के गणमान्य लेखकों ने अपने जीवन में जहां-जहां प्रवास किया, जहां-जहां यात्राएं किया, जहां-जहां वे गए, वहां के अनुभोवों को अपने यात्रावृत्त संक्रोनों में समेटने का प्रयास किया. एक और महत्त पुर्णबाद कभी-कभी विधाएं एक दुसरे से टकराती हैं और एक दुसरों के वृत्त में मिल भी जाती हैं। डॉक्टर हरिवां श्राबच्चन की आत्मकथा का तीसरा खंड बसरे से दूर। यह उन्होंने WB-Eats पर PhD करने के लिए शोधकारिये करने के लिए Cambridge विश्वविध्याले में जाने के उपरांत इंग्लेंड के वातावरण का वर्णान किया हुआ है। तो यह बसरे से दूर एक परकार से यात्रावरत है। हालांकि इसे शुद्ध यात्रावरत नहीं आपी तो आत्मकथा कहा जा सकता है। लेकिन इसमें जो अलग-अलग इंग्लेंड के अलग-अलग शहर हैं उन शहरों में शहरों का वर्णन प्राप्त होता है। जैसे और वहां जाकर के उन्होंने जिस W.B.I.T.S. नाम के लेखक कवी पर कार्य किया हुआ है उनकी कविताओं का भी अनुवाध हिंदी में मर्कद विप के स्वर नाम से किया है तो हरिवन श्राब अचेंजी ने अपनी आत्म कथा कि तिसरे खंड को एक प्रकार से यात्रा है उसमें कुछ पत्र भी है जो वे अमिट जी को अजीत जी को और तेईजी बच्चन जी को लिखंगे थे उनन में भी उनकी यात्राओं का विस्त्र वर्णन प्राप्त होता है तो इस प्रकार से बहुत सारी यात्राओं यात्राओं का वर्नन हम देख सकते हैं डॉक्टर विरेंदर वर्मा ने यो रूप के पत्र एक ऐसा यात्रा विवरन लिखा है जो हरिवा श्राइबच्चन की तरह ही पत्र के रूप में लिखा हुआ है यही एक शैली अलग हो लेकिन मूल कथ्य वही है कि यात्रा में हमने क् एक और महत्तुपुर्ण बात यहां में कहना चाहूंगा कि यात्रा वृत्त में जिस पाठ का हमने अध्येन किया है उस पाठ के लेखक निर्मल वर्मा जिनको जियानपिट पुरसकार पराप्त हुआ उन्होंने भी बहुत सारे यात्रा वृत्त लिखे हैं जिनका संग्रह उन्होंने चीडों पर चांदनी के माध्यम से लिखा हुआ है उन्होंने चीडों पर चांदनी यह एक पाठ जरूर है लेकिन इस पाठ के अलावा भी उन्होंने अनेक यात्रावर्त लिखने का प्रयास किया है जो उन्होंने प्राग जैसे इटली या अनेक देशों में ज प्रकृति चाहे किसी भी देश की हो, मतलब भारत के गिरिकंदरा, हिमाले की प्रकृति हो, या फिर कैलिफोर्निया के बरफिले पाहड़ हो। इन सब में एक जिसको हम प्रकृति कहते हैं, प्रमात्मा कहते हैं, वो एक ही है। यह प्रकृती परमात्मा यह यह कहेंगी कि निसर्ग यह हमारी जो सबसे बड़ी माता है धर्ती माता उस धर्ती माता का को किसी एक सीमा में आबध करकर रखा नहीं जा सकता अब देखे कि इन सभी लोगों ने अपना यात्रा विवरण या यात्रा वृत लिखते हुए केवल अनुभवों को नहीं लिखा अपितु उन अनुभवों को अपनी जीवन में कितना बड़ा स्थान है अपनी जीवन दर्शन में उन्होंने किस प्रकार से उतारनी की किये है इसका विवर्ण किया गया है कुछ यात्रा विवरण ऐसे होते हैं जैसे कोई कोई व्यक्ति अपने धार्मिक प्रचार प्रसार के लिए भारत के बाहर गया हो उनका भी यात्रा विवर्ण के रूप में आ सकता है इतना ही नहीं ये से हम स्वामे विवेकानंद की बात करते हैं स्वामे विवेकानंद जिने शिकागों में जाकर के सर्वधर्म सभा में हिंदु धर्म की धर्जा लहर आई लेकिन उन्होंने अपनी ग्रम्थावली के छेटे भाग में जहां जहां व्याक्षान उन्होंने दिये उन व्याक्षानों को जाते समय उन्हें जो कुछ कठिनाई या आई कभी पैसे की कठिनाई या आई कभी खानपान की विवस्था नहीं थे कभी कपड़ों की विवस्था नहीं होग सकते थे, ऐसों का वर्नन करते हुए उस उस शहर का वर्नन उसमें अमरीका का इंग्लेंड का किया हुआ है, यहीं स्वामी विवेकानेंजी ने दो बार विदेशों की यात्रा की, तो उसमें पहली जो यात्रा की थी शिकागो की सब क पता है और दूसरी यात्रा में उन्होंने संपुर्ण यूरोप की यात्रा की थे और यहीं उनके बहुत सारे शिष्यगन मिले जिनमें भगिनी निवेदिता नाम की बहुत महत्रोपुर्णा शिष्या उनका प्राप्तुली तो यूं कहें कि यात्रावृत हमारे दैनिक हैं यात्रावृत लेखन में वे हैं डॉक्टर अर्जुन चोहान जी जिनका जन्म परंडा उस्मानबाद जिले में ही हुआ था किन्तु वे आज शिवाजी विश्व विद्याले कौल्हपूर के हिंदी विभाग में कारेयरत हैं वे जब पहली बार मौरिशस गए थे जैसे मैं भी गया था मौरिशस गय थे तो वहांibly वहां के मुडिया पहड का वरणन किया हुआ है वहां की जवाला मुखी से निर्मान हुए अलग-अलग रंगों की मिट्टी का वरणन किया हुआ है भष्प बार ऐसा होता है कि शब्दों की ताकत इतनी जियादा होती है कि कभी कभी जो वास्तविक चित्र है उस वास्तविक चित्र से भी शाब्दिक चित्र प्रवासवर्णन का या यात्रावृत का अधिक आकर्शक लगता है। तक हमने गद्य विधाएं लिए, इन गद्य विधाओं में पांच विधाएं इस सत्र में आपके पार्थेकन में हैं, और चोथे सत्र में पांच विधाएं, इन में से प्रतिक विधा का P.P.T. प्रेजेंटेशन मैंने आपको दिया था, चाहे वो मेरा जीवन नाम के पाठ का हो जो प्रेमचन ने लिखी हुई अपनी आत्मकथा या आत्मकथा का अंशिया आत्मवित्त है उसके उपरांत महियसी महादेवी वर्माजी द्वारा लिखित एक पाठ है जो रेखाचित्र विधा में हैं जिसका शिर्षक निलकंठ मोर है उसके उपरांत हमने एक सांस्मर्ण विधा की ओर भी रुख किया था डोगरी और हिंदी की प्रसिद्ध लेखि का पदमा सच्देव जी ने लिखा हुआ सांस्मर्ण कमला को हमने डिटेल में पढ़ा था उस पर परिक्षा भी ली थी यहीं और उसके उपरांत आचारी हाजारी प्रसद्ध विधिजी द्वार लेखित ललित निबंध शिरिश के फूल यह भी हमने डिटेल में पढ़ा हुआ था अत्यमत विस्तार से उसकी बाते की थी उसके उपरांत हमने यह देखने की कोशिश की है कि अंतिम पाठ जो हमा दिनी निर्मल वर्मा जिद्वारा लिखित इन सब का अध्ययन और इस इन सभी पर परिक्षाएं भी हो चुकी है बी ऐसे के चात्रों की परिक्षाएं गुगल फ़र्म परिक्षाएं इसकी देरे देरे लेने की कोशिश करेंगे जो वस्तुनिष्ठ रूप से होगी हो सकत है कि कोविड के कारण अगली आने वाली सारी परिक्षाएं सारी मैं कह रहा हूं केवल यही नहीं क्योंकि कोविड से कोविड 19 से संक्रमित लोगों की संख्या दिन दिन बढ़ती जा रही है तो हम एकत्र अब फिजिकली नहीं आ सकते हैं एकत्र बैठ करके परिक्षाण ही दे सकते तो यह आपको ओनलाइन परिक्षाएं देनी पड़ेंगी और इसलिए ओनलाइन अगर परिक्षाएं हैं तो वह आप विस्थार से लिख नहीं पाएंगे लगुतरी दिरगोतरी प्रश्णों नहीं होंगे अतह उसमें आपको वस्तुनिष्ठ बहु परियाई प्रश्णों का ही प्रयोग करना पड़ेगा इसलिए मैं जिस प्रकार से प्रत्यक पाठ पर आधारित 25-25 प्रश्णों की एक Google Form परिक्षा ले रहा हूं उसे बार-बार पढ़ें हो सकता है कि इनी 25 प्रश्णों में से कोई प्रश्ण आपको बाद में परिक्षा में पूछा जाए हो सकता है इन 25 के अलावा भी कुछ प्रश्णों होंगे लेकिन अधिकतर इसी प्रकार के प्रश्ण वहां आ सकते हैं कोई प्रश्ण पूछा जाएगा उसके चार परियाए पूछे चार दिये होंगे उसमें से जो सही परियाए है उसको आपको अंकित करना पड़ेगा जिसका Google Form का एनलेसिस हो जाएगा विशलेशन होगा और उस विशलेशन के अनुसार अंक मिलेंगे बहुत से चात्रों ने सो में से सो अंक मतलब हमारी Google Form परिक्षा में हमने 25 प्रश्ण प्रतिक प्रश्ण चार अंक के लिए इस प्रकार सो अंक की प्रश्ण पत्रिकाली थी जिसमें से बहुत सारे छात्रों ने तक लिये हैं लेकिन अगर मैंने दिय हुई PDF आपने ठीकडंग से पमजाना होगा या जो मैंने वीडियो भेजे उनको ठीकडंग से सुना होगा देखा होगा ठीकडंग से तो बहुत कठिन बात नहीं है ये इस प्रकार का तक्निकी शिक्षा के द्वारा प्रयास जो किया जा रहा है। या फिर निर्मल वर्मा जी ने रचा हुआ यात्रावृत चीड़ों पर चांदनी हो। इसका आप डिटेल में अध्येन करेंगे जो मैंने भेजा हुआ है। जो कुछ नए चात्र इस WhatsApp ग्रूप में आये हुए हैं या बाद में इसमें आये हुए हैं। उनके लिए मैं फिर से PDF भेजने की विवस्था करूंगा। आप अची तरह से पढ़ेंगे और आपकी परिक्षाएं इस प्रकार होती रहेंगी। अब तक जो हमने साइध्धान्तिक रूप में पढ़ा। मतलब जिस प्रकार से हमने आत्मकथा, रेखाचित्र, संस्मरण, निबंध और यात्रावृत्य के बारे में जो कुछ पढ़ा है। इस पर एक परिक्षा कल हमारी होगी आज रात को उसके प्रश्णपत्रिका होगी। और कल सुबह वह प्रश्णपत्रिका आपको गूगल फॉर्म की दी जाएगी जो रात 9 बज़े तक आपके लिए खुली होगी। आप पूरे अध्येन करके उसके प्रश्णों का उत्तर दें। तो इस प्रकार से हम परिक्षा की तैयारी भी करते रहेंगे अध्येन अध्यापन भी करते रहेंगे। यह कभी मवद भूलना कि हम केवल विद्यार्थी हैं। हम केवल विद्यार्थी नहीं, अपि तो परिक्षार्थी भी हैं। और परिक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर लेना हमारा सरोप्रथम उद्देश होना चाहिए। तो इस द्रिष्टी से वस्तुनिष्ठ रीती से अध्यन अगर आप करेंगे तो आगे आने वाली परिक्षा में आपका प्रद्रश्चन मिश्चित ही बहुत बढ़िया रहेगा। अब हम कल से एक नई बात की ओर जा रहे हैं। हाँ, अभी किसीने हिंदी का पाठ्थे क्रम मांगा है। शायद सुरजवागमारेज में। पाठ्थे क्रम तो मैंने लगभग एक मेहने पूर्व ही दिया था। जबसे BSC का WhatsApp समुह बनाया था। फिर भी मैं भेजने की कोशिश करूँग, आप चिंता ना करें। दोनों, BA और BSC, दोनों के WhatsApp समुहों में उस पाठ्थे क्रम को मैं और एक बार भेजने की कोशिश करता हूँ। उसका अध्यान आप अच्छी तरह से करेंगे। लेकिन ध्यान रखेए जो साहित्य के बारे की बारे में बात है। यनि आपने आत्मवृत्य पढ़ा, आपने रेखाजित्र पढ़ा, आपने संस्मरन पढ़ा, निबंध पढ़ा और उसके उपरांत यात्रवृत्य पढ़ा। ये आपके पाठ्थे क्रम में 50% के लिए हैं। मतलब 50 अंकों में 25 अंक आपको इन साहित्तिक पांच विधाओं पर होंगे। लिकिंग जो उर्वरित 50% या 25 अंक हैं, वो भाषा के आधार पर हैं। जैसे गतवर्ष आपने हिंदी भाषा, देवनागरी लिपी, संगनक में देवनागरी लिपी का प्रयोग इस पर जोशी सर जी से बहुत अच्छा मारव दर्शन प्राप्त किया था। अब हमें प्रयोजन मुलक हिंदी के और बढ़ना है। तो इसमें जो पाठ्थे क्रम हैं मैंने पहले दिया हुआ है। फिर भी आपके सम्मु के एक बार उसका पुन्रावरतिन करना चाहूंगा। कि देखिए आपके पाठ्थे क्रम में महत्तो पुर्णा बात यह है कि आपको निबंध लिखने आने चाहिए। बजपन से आप निबंध लिखते आएं हैं किन्तु अब जो आपका स्तर बढ़ा हुआ है उस्तर क्या नुसार आपको निबंध लेखन आना चाहिए। आपको कार्यालईन भाषा समझ में आने चाहिए। भाषा की परिभाषा क्या होती है लिपी क्या होती है इस पर भी विचार करने आना चाहिए वित्तवानिज्यसंबंधी हिंदी को समझना पड़ेगा वैज्यानिक हिंदी को समझना पड़ेगा अनुवाद को समझना पड़ेगा यह सारी बातें आपके पाठेक्रम में यहां दिखाई दी जा सकती हैं इसका और एक पीपीटी में थोड़ी देर बाद आपके वाटसप समोह पर दोनों भी ए और बीए सिके दोनों के वाटसप समोह पर मैं साज्या करूंगा उसे अधिक तर पढ़ें और ध्यान रहे कि साहित्य भाषा का एक छोटा सा प्रयोजन है हमने जितने भी आज तक गद्य विधाएं पढ़ीं चाहे उपन्यास हो कहानी हो कविताएं हो आत्म कथा हो उसके उपरांत रेखा चित्र संस्मरण निबंध यात्रा वृत्त हो ये भाषा का एक छोटा सा भाग है भाषा का प्रयोग जिस क्षेत्र में होता है वो क्षेत्र बहुत बड़े-बड़े हैं साहित्य उसका एक अंशमात्र है कार्यालेइन भाषा अलग होती है अध्यापक जिस भाषा का प्रयोग करता है वो अध्यापकी ये शेक्षिक भाषा अलग होती है कोई वकील अपने कोर्ट में कोई महत्यपुर्ण जिरह कर रहा है तो उसकी भाशा अलग होती है धारमिक प्रवचनों की भाशा अलग होती है राजनीतिक भाशनों की भाशा अलग होती है उसके उपरांत बहुत से भाशा के रूप हैं जिन भाशा के रूपों पर हमें और अधिक गहराई से अध्यन करना पड़ेगा पारिभाशिक शब्दावली क्या होती है अलगलग वैज्यानिक शब्दावली क्या होती है रसायन शास्त्र की शब्दावली हिंदी में कैसे आएगी भौतिक शास्त्र की कैसे आएगी राज्य शास्त्र की कैसे समाज शास्त्र की पारिभाशक शब्दावली कैसे होती है सुक्ष्मजीव शास्त्र की पारिभ पारिभाशिक शब्दावली कैसे होती है इतना ही नहीं मैं तो आगे जाकर कहता हूं कि बिना भाषा के प्रयोग के आप अपने दैनिक जीवन में कोई भी कार्य नहीं कर सकते आपको खाना खाना है तो माता को बतना पड़ेगा कि मुझे भूक लगी है यह जो वाक्य है मुझे भूक लगी है मुझे खाना चाहिए यह भी एक भाषा का महत्तुपुर्ण प्रयोजन है तो इन सभी प्रयोजनों के बीच में हम कल महत्तुपुर्ण बात आपके समुक रखने का प्रयास करेंगे कि किस प्रकार से हम किस प्रकार से हम भाषिक प्रयोजन शीलता की ओर जाद सकते हैं और इन इस पाठ्यक्रम में हमें क्या-क्या पढ़ना है इस पाठ्यक्रम को पढ़ते समय हमें किस प्रकार से अलग-अलग साउधानियां बरतनी पढ़ेंगे इतना ही नहीं हम तो ये भी कहते हैं कि मैं बहुत बार चात्रों से एक चुनोती भी देता हूं कि आप एक हफ्ते न सही एक दिन बिना भाषा की जी करके दिखाएं क्योंकि मनुष्य एक समाजशिल प्राणी है और समाजशिल प्राणी होने के नाते उसे बहुत सारे प्रयोजनों के लिए बहुत सारे कारणों के लिए भाशा का प्रयोग करना पड़ता है जैसे कि मैंने इससे पहले भी कहा होगा कि मनुष्य और पश्यों में दो चीज के अंतर हैं एक है पाणी पाणी मतलब हाथ अन्य पश्यों को गाई को हाथ नहीं है बैल को हाथ नहीं है कुट्टे को आत नहीं है पाणी और दुसरा वाणी वाणी का मतलब यहाँ है कि भाषा, भाषा के भाषा में जो चात्र आगे जड़कर अच्छा कार्य करते हैं वो अच्छे लेखक बन सकते हैं, अच्छे स्क्रिप्ट राइटर बन सकते हैं, अच्छे कवी बन सकते हैं, अच्छे उपन्यासकार बन सकते हैं, अच्छे लेखक बन सकते हैं, इस दृष्टी से आपको इस पाठ्यक्रम की और भी धान देना पड़ेगा, एक महत्तुपुर हो चाहे आकाशवानी हो चाहे दूरदर्शन हो चाहे अलग-अलग समाचार चैनल हो चाहे कोई भी आज का साधनी या सोशल मीडिया लीजे अब सोशल मीडिया पर भी फेस्बुक पर किस प्रकार लेखन करना चाहिए किस प्रकार से वाटसप पर लेखन करना चाहिए किस प्र भाशा के हो नहीं सकती। इसलिए मित्रों एक महत्वपुर्ण बात मैं यहां आप से कह रहा हूं कि भाशा का क्षेत्र, भाशा के प्रयुक्ति के क्षेत्र बहुत अलग-अलग हैं। इसलिए हमें इन सभी बातों की और ध्यानपुर्वक रिती से बातें करनी चाहिए। और एक बार मैं उसका जो पाठ्यक्रम है उसको दोहराता हूं। हमारे प्रश्णपत्र का शिर्षक है सामान्य हिंदी तीन जो आपकी स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। तो सामान्य हिंदी तीन में भाषा संबंधी कौन-कौन से प्रावधान है। पाठ्यक्रम बनाने वालों ने भाषा संबंधी किन-किन चीजों का एहतियाद बरता है। कौन-कौन सी बातें आपके पाठ्यक्रम में लगी हुई हैं, उनकी और भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है भाषा के रूप में। ध्यान रहे, पहली बात है, वह प्रयोजन मुलक भाषा। प्रयोजन मुलक भाषा में पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि भाषा का स्वरुप और महत्व क्या है भाषा की परिभाषा, परिभाषा मतलब व्याख्या, डिफिनेशन क्या होती है, भाषा की विशेश्टाएं क्या होती है और भाषा के प्रकारिय, प्रकारिय मतलब जिसे अंग्रिजी में function कहा जाता है, वे क्या होते हैं, यह आपको समझना पड़ेगा, और एक महत्वपुर्ण चीज यहां है, वह है कि वैश्विकर्ण के परिप्रेक्ष में, आज जो globalization हो रहा है, उसमें हिंदी भाषा का क्या मह इसको भी जानना महत्वपुर्ण बात है, उसके बाद भाषा शिक्षन, किस प्रकार भाषा सीखी जाती है, उसका स्वरुप क्या है, उसकी प्रक्रिया क्या है, इस पर भी चर्चा करनी है, और चार भाषाई कोशल आपको बहुत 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 गंभिरता से लेने हैं श्रवन मतलब सुनना भाषन या संभाषन मतलब बोलना पठन अर्थात वाचन और अंतिम्हे लेखन तो ये किस प्रकार से ये चारों कोशल्यों से हम नई चीजों को सीख सकते हैं उसके उपरांत व्यावसाइक हिंदी वानिज्य व्यापार उसका दातपर्य एवन और भाषिक प्रकार ये क्या है वनिज्य व्यावसाइक भाषा की संरचनात्मक विशेष्टाएं कौन-कौन से हैं व्यावसाइक पत्र लेखन क्या होता है उसके उपरांत निबंध लेखन में निबंध का तातपर ये क्या है निबंध का स्वरुग क्या होता है निबंध क निबन्ध हैं यह सब आपको पढ़ना पड़ेगा तो यह जो मैंने अभी तक बात कही चाहे वो प्रविजन मुल्य हिंदी की हो चाहे भाशा शिक्षण की हो चाहे विद्वानिज्य की हिंदी की हो चाहे निबन्ध लेखन हो इन सब को हम डिटेल में पढ़ने का प्रयास करे अब तक जो हमारे पांच पाठ हुए हैं उन पांच पाठों को पचीस अंकों का वेटेज है और जो अभी तक मैंने भाषाई बात की प्रविजन मुलक हिंदी की हो या भाषा शिक्षण की हो या फिर निवंद लेकन की हो ये पचीस अंकों के लिए निरधारित है इसलिए को साहित्य की तुल्ना में में कम्मत आंकि है है साहित्य भाषा के चोटा स्था प्रकार यह है भाषा उससे भी बढ़ कर तक हैं भाषा साहित्य precisely आगे चल करके हमारे देनंदिन व्यवहार से ले करके हमारे प्रलेखों के रिकॉर्ड करने तक हर जगह हिंदी का भाषा का प्रयोग होता है और आज हिंदी विश्व की सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है भले ही लेखन की अंग्रेजी अभी भी है लेकिन हिंदी सबसे बड़ी भ और उसकी सभी इन सब का अध्येन हम धिरे-धिरे करने का प्रयास करेंगे हमारा समय समाप्त होते आया है आज हम यहां रुग जाते हैं कल की तासिका में फिर से मिलेंगे शाम्र को मैं एक पांचों विधाओं पर 25 प्रश्णों का एक गुगल प्रश्णपत्र तयार करूंग ठीक है जिसको अगर किसी को कुछ शंकाएं हैं तो हमारे वाटसप ग्रूप में आप पूछ सकते हैं तो आप ज़रूर पूछें आज हम यहां रुग जाते हैं ठीक है धन्या हमारे वाटस्ह बोस्ट grounding का गुपल प्ररश्णपत्र चाटस्टrot इस कुछ एमें लग खाटस्गाइं आप दो सें धिर हमारे वाटस्टने का जडत्र पिस वामारे के ने ढु yıl किढ़ने को मैं यहां प्रश्टर प्रें अज़ एमारे मारे कंई gent कर जों आएल